Hello students, good morning. तो आज हम समझेंगे क्लास ट्वेल्थ का chapter number eight, lecture number two. Lecture number two chapter number eight का है प्रबंध के कार्य। आज प्रबंध के कार्यों को समझेंगे। इससे पहले हमने प्रबंध का अर्थ समझा था, मैनेजमेंट का अर्थ समझा था कि मैनेजमेंट क्या होता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि प्रबंध के कार्य क्या होते हैं, फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट। तो there are two types of functions, दो तरीके के फंक्शंस होते हैं हमारे। पहला होता है हमारा Main Function यानी कि प्रमुख कार्य, और दूसरा होता है हमारा सहायक कार्य, Subsidiary Function. तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे प्रमुख कार्य। प्रमुख कार्य में सबसे पहले क्या आता है, नियोजन। नियोजन मतलब प्लानिंग। किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले हम क्या करते हैं, उसकी प्लानिंग करते हैं कि हमें किस टाइप का बिजनेस स्टार्ट करना है। जब हम कोई भी बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो हम पहले से ही ये निर्धारित कर लेते हैं कि हमें अपना बिजनेस उसकी उसका पहले से ही प्लानिंग बना लेते हैं कि हमें अप, अपना जो भी बिजनेस स्टार्ट करना है उसका मेन मोटिव क्या रहेगा, उसका उद्देश्य क्या रहेगा, ठीक है। तो हम अगर दूसरी भाषा में कहें कि नियोजन क्या होता है, प्लानिंग क्या होती है, तो किसी भी काम को कैसे करना है, कब करना है, क्यों करना है, किसके द्वारा करना है, ये सब बातें जो निर्धारित की जाती हैं ये सब नियोजन के अंदर आती हैं कि हम पहले से ही प्लानिंग करके रखते हैं कि अपने वर्किंग को हमें कैसे करना है, अपने लक्ष्य की प्राप्ति हमें बिजनेस में कैसे करनी है। तो एक प्लानिंग करके चलते हैं हम किसी भी बिजनेस को करने से पहले। नेक्स्ट है हमारा संगठन यानी कि ऑर्गेनाइजिंग। संगठन क्या होता है कि एक बहुत सारे व्यक्तियों को मिलाकर या जो भी हमारे ऑफिस के जो व्यक्ति हैं, जितने भी पर्सन हैं, फाइव हैं या सिक्स हैं, जो भी पर्सन हैं, उनको मिलाकर जो पूरा हमारा एक स्टाफ बनाया जाता है तो वो संगठन कहलाता है। मतलब सभी लोग मिलकर कार्य करते हैं। तो जो संगठन हम बना रहे हैं उसमें सभी जो भी पर्सन हमारे इन्वॉल्व हैं उनको क्या किया जाता है, उनकी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग या उनकी गुणवत्ता के अकॉर्डिंग उनके वर्किंग को बांट दिया जाता है, उन्हें सौंप दिया जाता है कि आपको ये वर्किंग करना है, आपको ये वर्किंग करना है। तभी हमारे जो भी बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं हम उसका उद्देश्य पूरा होता है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है हमारा स्टाफिंग। स्टाफिंग के बारे में तो आप सभी जानते होंगे कि किसी भी संस्था को चलाने के लिए कर्मचारियों की ज़रूरत होती है, स्टाफ की ज़रूरत होती है। तो वो स्टाफ कैसा होना चाहिए, प्रशिक्षण उन्हें देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, या जो हमारे स्टाफ में सिलेक्शन किया जा रहा है उनकी एजुकेशन क्या होगी, या वो किस डिपार्टमेंट में, किस डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग, किस डिपार्टमेंट में उनको रखा जाएगा, डिसाइड करना होता है। एक संस्था को डिसाइड करना होता है कि जो हमारे अधिकारी हैं या जो भी हमारे संस्था का स्टाफ है वो योग्य और शिक्षित हो, प्रशिक्षित हो, प्रशिक्षित अधिकारी हो, ठीक है। तो उसमें क्या देखना होता है कि उनकी एजुकेशन क्या है और उसको किस डिपार्टमेंट में रखा जा सकता है। इंटरव्यू के बेसिस पर उनकी शिक्षा को आंका जाता है या कर्मचारियों की कुशलता में वृद्धि की जाती है, ठीक है।
तो संस्था का जो उत्पादकता और सफलता निर्भर करती है, वो किस पर डिपेंड करती है? स्टाफ पर करती है, क्योंकि वही सारा कार्य करेंगे। ऑफिस में जितने भी वर्किंग होगा वो किसके बेसिस पर होगा? स्टाफ के बेसिस पर। स्टाफ हमारा वेल एजुकेटेड होगा तो हमारा प्रोडक्शन भी अच्छा होगा और उसमें सर्विस भी अच्छी प्रोवाइड की जाएँगी। नेक्स्ट है हमारा निर्देशन। निर्देशन मतलब डायरेक्शंस। निर्देशन का क्या मतलब होता है? देखिए, किसी भी हमने स्टाफ को सिलेक्ट किया है, ठीक है, अपनी संस्था में या ऑर्गेनाइजेशन में हमारे अगर स्टाफ है तो उनको किस समय पर क्या काम करना है, कैसे करना है और कब करना है, तो उनको डायरेक्शन दी जाती है, ठीक है। उनकी योग्यता के अनुसार या उनकी क्षमता के अनुसार उनको वर्किंग दिया जाता है कि उन्हें किस समय पर कैसे काम करना है। नेक्स्ट बात करते हैं हम अभिप्रेरणा यानी कि मोटिवेशन। कि मोटिवेशन सभी को ज़रूर, मोटिवेशन की सभी को ज़रूरत होती है। हर कोई व्यक्ति चाहता है कि उसे मोटिवेशन मिले। अब मोटिवेशन कैसे मिले और अपनी संस्था में हमें मोटिवेशन अपने कर्मचारियों को किस तरह से देना है। कुछ पर्सन ऐसे होते हैं कि वो सेल्फ मोटिवेट होते हैं, ठीक है, वो स्वेच्छापूर्ण ही अपने कार्य करने के लिए प्रेरित होते हैं कि हमें ये कार्य करना है। लेकिन कुछ पर्सन ऐसे होते हैं जिन्हें हमें मोटिवेश मोटिवेट करना होता है। मोटिवेट किस तरीके से किया जाता है? आप किस किस तरीके से अपने एम्प्लॉय को मोटिवेट कर सकते हो, जैसे समय समय पर उन्हें बोनस देते रहना, टाइम पर उनकी मजदूरी देना, ठीक है, भत्ता शामिल करना, या उनकी जो जॉब है उसमें उनको प्रमोशन देना। तो ये सब क्या है, मोटिवेशनल फैक्टर है। आप इनको इन चीज़ों के द्वारा मोटिवेट कर सकते हो, ठीक है। इससे क्या होता है कि जो भी हमारी संस्था है, तो संस्था के जो कर्मचारी हैं वो अपने जो उनका ओनर है, संस्था का जो ओनर है उसके प्रति क्या रहते हैं, ईमानदार रहते हैं, वफादार रहते हैं और काम करने में भी उनका क्या होता है, मन लगता है, लगन होती है उनको काम करने की, ठीक है। तो मोटिवेश मोटिवेशन क्या है, बहुत ही ज़रूरी पार्ट है हमारे किसका, फंक्शन का, ठीक है। विदाउट मोटिवेशन कोई भी पर्सन कुछ नहीं कर सकता। नेक्स्ट है हमारा समन्वय। समन्वय मतलब कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन का क्या मतलब होता है कि जितने भी हमारे विभाग होते हैं या उनको विभाग विभागों में जो भी कार्य हो रहा होता है वहाँ पर क्या करना, आपसी तालमेल बनाना, मतलब कोऑर्डिनेशन करना, आपसी जो उनकी बॉन्डिंग होती है उनको बनाए रखना। मतलब संस्था के सभी पर्सन जो हैं वो मिलजुल कर कार्य करते हैं और अच्छे तरीके से करते हैं। तो उससे क्या होता है कि हमारी जो संस्था है उसका जो लक्ष्य पाने की जो प्राप्ति होती है, जो अपने लक्ष्य को पाना चाहता है, वो जो अपना टारगेट पूरा करना चाहता है, जब सब लोग मिलकर अपना कार्य करेंगे तो हमारा टारगेट जल्दी पूरा होता है, ठीक है। टाइम टेबल बनाकर अपना कार्य करना या आपस में जब किसी को कोऑर्डिनेशन का मतलब है कि किसी पर्सन को अगर जैसे कुछ वर्किंग नहीं आ रहा है तो उसकी हेल्प करना, उसको मोटिवेट करना या उसको प्रेरणा देना कि आप इस तरह से ये वर्किंग करो, उसकी हेल्प करना कोऑर्डिनेशन कहलाता है। पूरा स्टाफ क्या करता है, मिलकर जब कार्य करता है तो वो क्या कहलाता है, हमारा कोऑर्डिनेशन कहलाता है। नेक्स्ट है हमारा नियंत्रण। नियंत्रण मतलब कंट्रोल। कंट्रोल मतलब कि कंट्रोल वर्ड से ही आप समझ रहे होंगे कि संस्था के अंदर जितने भी आपके वर्किंग हैं उसको एक कंट्रोल में लेकर चलना, मतलब कि संस्था के अंदर हमें ये देखना होता है कि जो भी हमारा कार्य किया गया है, हमने जो प्लानिंग की है, ऑर्गेनाइजिंग की है, स्टाफिंग की है, डायरेक्टिंग की है, मोटिवेशन दिया है हमने एम्प्लॉय को या कोऑर्डिनेशन किया है, तो ओवरऑल इन सारी चीज़ों को हमें क्या करना होता है, कंट्रोल करना होता है। हमें देखना होता है, जांच पड़ताल करनी होती है उसकी कि जो भी हमने प्लानिंग की है वो ठीक की है या नहीं की है, उससे हमारा उद्देश्य पूरा होगा या नहीं होगा, या कोई भी ऐसी गतिविधि तो नहीं चल रही है जिसमें हमें किसी किसी भी चीज़ को सुधारने की ज़रूरत है या नहीं है। ठीक है, तो नियंत्रण मतलब ओवरऑल कंट्रोल करना होता है हमारे पूरे स्टाफ के फंक्शंस को। मैनेजमेंट को हम अगर कंट्रोल में करके चलेंगे, पूरी चीज़ों को हम ओवरऑल देखकर चलेंगे, तभी हमारे ये कार्य सक्सेसफुल होते हैं या तभी हमारी संस्था का जो मेन उद्देश्य है वो पूरा होता है। तो ये एक प्रोसेस है, आप इसको ऊपर नीचे नहीं कर सकते। सबसे पहले आपको प्लानिंग करनी होती है, ऑर्गेनाइजिंग करनी होती है, स्टाफिंग करनी होती है, direction, motivation, coordination, then after that control. तो एक बार हम इसको रिपीट कर लेते हैं। प्रबंध के जो मुख्य कार्य थे, हमारे जो Main Function थे, सबसे पहले हमारा था नियोजन। नियोजन मतलब प्लानिंग, संगठन मतलब ऑर्गेनाइजिंग, नियुक्तियाँ मतलब स्टाफिंग, निर्देशन मतलब डायरेक्शन, अभिप्रेरणा मतलब मोटिवेशन, समन्वय कोऑर्डिनेशन, नियंत्रण कंट्रोल। इसके बाद हम मूव करते हैं इसके सहायक कार्य। इसके कुछ सहायक कार्य भी हैं। Subsidiary Function, जो Main फंक्शंस की क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। सबसे पहला हमारा इसमें होता है निर्णय लेना, डिसीजन। डिसीजन मतलब कि राइट टाइम पर, राइट, राइट टाइम और राइट डे पर हमें क्या डिसीजन लेना है, किस तरह के डिसीजंस हमारे मेन संस्था के लिए ज़रूरी हैं, क्या जो भी डिसीज़न लिया जा रहा है मैनेजमेंट के द्वारा वो सही रहेगा या नहीं रहेगा, इन फ्यूचर हमारे बिजनेस में प्रॉफिट उससे जनरेट होगा या नहीं होगा। तो निर्णय लेना, निर्णय लेना यानी कि डिसीज़न, डिसीज़न मेकिंग। हमारी कुछ संस्था की पॉलिसीज़ होती हैं या कुछ हमारे नियम कानून होते हैं, वो सब हमारे किससे होते हैं, डिसीज़न मेकिंग पर डिपेंड करते हैं कि हमारा इन फ्यूचर जो भी हम बिजनेस कर रहे हैं वो किस तरह से हमें रन करना है, या जो भी हमने प्लानिंग बनाई है वो हमारी सक्सेसफुल होगी या नहीं होगी। नेक्स्ट है communication. Communication between staff, manager और other persons like your customer, consumer, etc.
नेक्स्ट है नवाचार, इनोवेशन। इनोवेशन आज के उसमें बहुत ज़रूरी है। जब तक आप कुछ नया नहीं लेकर आते हो अपने बिज़नेस में, तब तक आपका बिज़नेस नहीं चलता है। तो आज की एरा में हम देखें तो इनोवेशन होना बहुत ज़रूरी है। मतलब नए नए आइडियाज़ लाना, नए नए क्रिएटिव प्रोडक्ट लाना, ये बहुत ज़रूरी हो गया। तो इनोवेटिव आइडियाज़ लाना, इनोवेटिव कुछ प्रोडक्ट लाना ज़रूरी है किसी भी संस्था के लिए। नेक्स्ट हमारा Subsidiary Function है रिसर्च वर्क। रिसर्च मतलब शोध कार्य, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है इसका। इसी के द्वारा हमें पता लगता है कि मार्केट में क्या नया आ रहा है, क्या नई चीज़ें जनरेट की जा रही हैं। तो रिसर्च वर्क से ही हमें पता लगता है। हम रिसर्च करते हैं कि जो भी अभी प्रोडक्ट बना था इसके बाद हमें क्या नया इसमें लाना है, ठीक है। जैसे एक मोबाइल कंपनी को देखें तो आजकल आपने देखा होगा कि नए नए मोबाइल्स क्या हो रहे हैं हमारे मार्केट में आ रहे हैं, तो ये रिसर्च के द्वारा ही आ रहे हैं, ठीक है। एक नोकिया के मोबाइल की हम बात करें तो देखा होगा आपने कि नोकिया पहले सिंपल कीपैड और टच में आता था, आजकल आप देखेंगे तो वो थोड़ा सा एंड्रॉयड में कन्वर्ट होता जा रहा है और नए नए फीचर्स ऐड होकर उसमें आ रहे हैं। तो ये रिसर्च के द्वारा ही हमने रिसर्च की होगी मार्केट में जाकर, तभी हमें पता लगा कि क्या-क्या चेंजेस किए जा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा प्रतिनिधित्व यानी कि रिप्रेजेंटेशन। रिप्रेजेंटेशन क्या होता है कि किसी भी संस्था किसी भी संस्था में हमें बाहरी हित की ज़रूरत होती है, जो बाहर के पक्षकार होते हैं, जैसे अन्य व्यवसाय के संगठन, सरकारी अधिकारी या ग्राहक, पूर्तिकर्ता, श्रम संघ या वित्तीय संस्थाएँ होती हैं जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं, या जो हमारे, हमें कभी-कभी राजनेताओं से मिलना पड़ता है। तो ये सब किसके अंदर आते हैं? संस्था के अंदर के प्रबंधक की एक सामिया का जो प्रतिनिधित्व करते हैं, ये वो पर्सन कहलाते हैं।